आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
So the question is, a cross between an F1 individual and dominant parent is called test cross. So guys, यहाँ स्टेटमेंट दिया है कि cross between F1 individual and dominant parent जो होता है वो टेस्ट cross कहलाता है। सो गाइस ये गलत स्टेटमेंट है क्योंकि टेस्ट cross क्या होता है, टेस्ट cross बेसिकली cross होता है of an individual with its recessive parent, वो कहलाता है हमारा टेस्ट cross. ठीक है, तो जैसे कि मेरे पास एक ये पेरेंट है, एक ये पेरेंट है, ठीक है। अब एफ वन में मेरे जो प्लांट होगा वो कैसा होगा, टॉल, और वो कैसा होगा, हेटेरोजाइगस डोमिनेंट। अब गाइस टेस्ट cross में क्या रहता है, हम इस पे हम इस individual का क्रॉस करवाते हैं विद रिसेसिव individual या रिसेसिव पेरेंट। अभी क्यों करवाते हैं, तो सपोज मेरे पास दो प्लांट्स हैं, ठीक है। अब एक प्लांट मेरा कैसा है, यहाँ पर होमोजाइगस टॉल है, ठीक है, और दूसरा प्लांट जो है मेरा वो हेटेरोजाइगस टॉल है। अब मैं कैसे डिटरमाइन करूँगी इसका जीनोटाइप, क्योंकि फिनोटाइपिकली तो दोनों टॉल हैं। तो हम करवाते हैं टेस्ट cross, मतलब इसका क्रॉस करवाते हैं विद रिसेसिव पेरेंट। तो यहाँ पर एक टाइप का गैमेट मिलेगा, यहाँ पर हमें मिलेंगे दो टाइप के गैमेट। तो गाइस इस केस में सारे प्लांट्स कैसे होंगे, टॉल, और इस केस में फिफ्टी परसेंट प्लांट्स जो होंगे वो होंगे टॉल और फिफ्टी परसेंट प्लांट होंगे डुअर्फ। ठीक है, तो इससे मैं डिटरमाइन कर लूँगी कि मेरे प्लांट का जीनोटाइप क्या है, क्या वो होमोजाइगस टॉल है या वो हेटेरोजाइगस टॉल है। ठीक है, तो ये कहलाता है टेस्ट cross. अब यहाँ पर विथ अगर हम individual का क्रॉस करवाते हैं विथ एनी पेरेंट, ठीक है, मतलब वो रिसेसिव पेरेंट हो या फिर dominant parent हो, एनी पेरेंट, ठीक है, अगर क्रॉस करवाते हैं तो वो कहलाता है हमारा बैक cross. ठीक है, लेकिन टेस्ट cross में हम क्रॉस करवाते हैं individual का विथ रिसेसिव पेरेंट ओनली। ठीक है, तो गाइस इस स्टेटमेंट में क्या है, ये फॉल्स स्टेटमेंट है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।